दोस्तों, आरिफ और सारस की तस्वीरें वायरल हुई और आरिफ के सारस को वन विभाग ने जुदा कर दिया, ये कह के कि सारस जो है वो राजकीय पक्षी है, उसे कोई जिला नहीं सकता, कोई पाल नहीं सकता। लेकिन सारस का इंसानों से लगाव जो होता है वो कितना गहरा होता है वो हम आपको दिखाएं। तो ये देखिए मेरे पीछे एक और ये सारस है, आप देख सकते हैं। और ये सारस जो है आप देखिए, इसको मतलब किसी ने जिलाया नहीं है, कोई एक पर्टिकुलर एक व्यक्ति अगर कहें तो वो नहीं जिलाया है, पूरे गांव का दोस्त है ये सारस। पूरे गांव में ये घूमते रहता है, आते रहता है। देखिए यहाँ पे ये सारस है और पूरे गांव वालों का दोस्त है ये। गांव में जिसके भी मन करता है घर पे ये जाता है, बाहर जाता है, चारा खाता है, अपना दाना चुगता है, लोग जो देते हैं खाने को खाता है, फिर चला आता है। तस्वीरें अगर दिखाएं, देखिए गांव के लोग यहाँ पे हैं जो कि लोग खेल भी रहे हैं, बच्चे क्रिकेट भी खेल रहे हैं, महिलाएं भी अपना काम कर रही हैं। तो कहीं ना कहीं इस सारस को जो है डर नहीं है इंसानों से, और ये साबित कर रहा है कि इंसानों से ये कितना प्रेम करता है। तो हम यहाँ बात करेंगे, यहाँ पे एक माता जी हैं जो कि सारस के पास ही थी, हम इनसे बात करेंगे कि क्या कब से ये सारस यहाँ पर है। माता जी नमस्कार, का नाम हो आपका?
सीताबी।
अच्छा, ये बताओ जी आपकी सारस कब से यहाँ हो गांव में?
ई साल दू साल दू साल हो गए।
दो साल हो गया है, दो साल से यहीं हो?
हाँ। हाँ यही है। ताले में से मान लो दो बच्चे रहें, दो बच्चे में से एक बच्चे एगो औरत के सा, साथ में चल आई और ये हरे रह गई दो साल से हरे रहेला सबके घरे दुआरे जात रही, खेते खरियाने चरत रही, एके केहू मारेला ना।
हाँ। हाँ। जी। अच्छा, तो दादी ये बतावें कि मतलब पूरे गांव वालन के साथ घरे मतलब केहू के भी घरे चला जाते हैं?
हाँ हाँ केहू के साथे में चल जाई, खाना वाना पाई, रोटी वोटी पाई, चावल वावल पाई, चावल वावल पाई, तब केहू के साथे साथे रही, कोई के मारी ओरी नहीं।
हाँ। इधर इधर ही देखें, इधर देखें, हाँ। हाँ। अच्छा, कोई काटत उटत ना?
नहीं काटी ओटी नहीं। छोटे छोटे बच्चा हैं तो वो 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 के हो सकेला कि ओके दौड़ा के तनि सा टोंगरे से मार दई।
हाँ। अच्छा, मतलब छोटे छोटे बच्चा जो है।
हाँ। हाँ हाँ छोटे छोटे आ नहीं तो केहू के मारे लेना, साथ में जे ही खियाई वही के साथ में चल जाई।
हाँ। हाँ। अच्छा। अच्छा, पूरे गांव में केहू के घरे चला जाते खा लेते हैं।
हाँ हाँ खा लेता, केहू के गाँव में चल जाई त रोटी वोटी डरा जाई तो खा ले।
अच्छा, ऐसे खेत में ऐसे घुमा करत है कोनो?
हाँ ऐसे इतने दूर में रहे ले।
अच्छा, यही गांव में।
हाँ यही गाँव।
का नमुआ गौवा के?
घोसी खंजरवा बोल रही खंजरवा।
घोसी में खंजरवा। अच्छा, देखिए खंजरवा में गांव घोसी में पड़ता है, मऊ जनपद में। और यहाँ पे ये सारस हैं और माता जी बता रही हैं कि ये बचपन से यहीं पे है ना?
हाँ हाँ बचपन से यहीं पर है।
अच्छा, यहीं पे मतलब ये सारस ने इसको पैदा किया था।
हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ।
हाँ, तो देखिए बचपन से यहीं पे और ये कहीं नहीं जाता है।
जौन पकड़ी का ताल है वो वही दो गो बच्चे रहे, दो बच्चे में से एगो बच्चा ई चली आइले यहाँ पर आ यही जरा रही गई।
हाँ। अच्छा। अच्छा, यहीं रह गई, फिर इसके डर और ना लगता आदमी से?
ना ना कुकुर बिलार केहू के ना मारेल ओरल ना।
अच्छा, क्यों ना मारा?
ना ना केहू काटेला ना मारेला ना आदमी न जन न केहू ना।
ऐसे गुम नहीं नहीं कौनो नुकसान ना है कुछ।
केहू ना केहू एके नुकसान भी ना पहुँचाओ। अच्छा, सब लोग एके देना खाए ओए के सब देना।
हाँ गाँव में चल जाई त लइका हाँ छोटे छोटे मान ला कि रोटी वोटी डार दिए नहीं तो सिवान में खुदे ही चरे खाए वाली है चिरई है ना।
हाँ। हाँ, यहाँ बिल्कुल देखिए माता जी बता रही हैं कि एक औरत के साथ ये जो है तो छोटा सा तब से चला है और यहीं पे रह रहा है ये सारस। हाँ, एक छोटा सा बच्चा यहाँ पे, बेटा जरा यहाँ आओ, पढ़ते हो क्या आप? कौन सी क्लास में पढ़ते हो आप?
थ्री।
थ्री में पढ़ते हो?
हाँ।
अच्छा, ये सा-, सारस देखते हो गांव में?
हाँ।
कब से देख रहे हो तुम?
बहुत साल हो गया है।
बहुत सालों से देख रहे हो? ये काटता उटता नहीं है तुम लोग को?
हाँ। नहीं।
कुछ नहीं करता है? तुम लोग देते हो इसको खाने वाने को रोटी वोटी?
नहीं। हाँ।
जाता है घर और पे जाता है तुम लोग के भी?
हाँ।
हाँ जी, देखिए क्या नाम तुम्हारा बेटा?
मोहम्मद शाहिद।
देखिए मोहम्मद शाहिद है और ये बच्चा भी बता रहा है कि ये जो है सारस काफ़ी समय से यहीं पे रहता है और कई साल हो गए यहीं पे रहता है और इंसानों का ये दोस्त है, या कहें कि पूरे गांव का ये जो है दोस्त है। तो क-, कहीं ना कहीं, अ, अब सवाल ये उठता है जिस तरह से आरिफ के सारस को जुदा कर दिया गया ये कह के कि सारस को कोई जिला नहीं सकता, कोई रख नहीं सकता। अब जब सारस खुद इंसानों से दोस्ती कर रहा है तो साहब आप किसके ऊपर कार्रवाई करेंगे? क्या सारस के ऊपर कार्रवाई करेंगे कि वो इंसानों के बीच में आके रह रहा है? ये वन विभाग वालों से मैं सवाल पूछना चाहता हूँ कि आखिर क्यों जब एक इंसान मानवता दिखाता है तो आखिर उससे उस पक्षी को क्यों जुदा कर दिया जाता है? जब सारस तड़प रहा था तो उस समय लोग कहाँ थे? एक आरिफ ने उसका इलाज कराया और सारस उसका दोस्त बना और उसके बाद अखिलेश यादव जी मिलने चले जाते हैं तो आप जो सारस को वन विभाग में ले जाके जो चिड़ियाघर में कैद कर देते हैं। जो पक्षी खुली हवा में घूमने वाला है, आज़ाद रहने वाला है, उसे आप कैद कर देते हैं। और ये पक्षी, ये सारस देखिए पूरे गांव वालों का दोस्त बना हुआ है। तो अब इस पे आप क्या कहेंगे? सवाल बहुत हैं जो कि जनता भी करती है और जनता भी ये कहती है कि उस सारस को भी आज़ाद कर दिया जाए, आरिफ के हवाले कर दिया जाए, क्योंकि आरिफ और सारस की दोस्ती जो है वो जान से ज़्यादा दोनों एक दूसरे को प्यार करते हैं। और ये सारस भी देखिए ये पूरे गांव का दोस्त है साहब, तो कहाँ ले जाएंगे इस सारस को, किसके ऊपर कार्रवाई करेंगे? जब ये पक्षी खुद लोगों का दोस्त बना हुआ है तो आप भी देखिए और जवाब दीजिए, क्या है जवाब वन विभाग के पास? क्या जवाब देगा? कोई जवाब नहीं देगा। यहाँ देखिए एक सारस, ये भी राजकीय पक्षी है, घूम रहा है और लोगों का दोस्त है, हर घर जाता है, किसी ने नहीं जिलाया है, स्वेच्छा से रहता है। तो क्या करेंगे आप? सवाल कहीं है, जवाब आप नहीं दे पाएंगे। फिलहाल आप लोगों की क्या राय है वो कमेंट में ज़रूर दीजिएगा।